सूपर बात बच्चो मैं सुनीता रानी में आज आप लोगों से आप लोगों के सामने वसंत भाग तीन कक्षा आठवी की दूसरी कहानी लेकर आपके सामने प्रस्तुत हुई हो इससे पहले हम ध्वनी कविता जो की पाठ एक था हमारा कविता वन उससे पहले हम उसके कोशन कविता को हम डिसकस कर चुके हैं आज यह हमारी दूसरी कविता है क्योंकि आपको पता है कि भारत पूरा लोकडाउन चल रहा है तो इसलिए हम इस समय का अच्छे से यूटिलाइज करेंगे और अपने स्लेबस को एक एक करके हम आगे बढ़ाएंगे तो आए चलते प्रस् इनके लेक्ख हैं जिनोंने इस कहानी को लिखा है बेसिकली इस कहानी में आपको बताऊंगी लेक्ख ने जो है किस परकार से मशीनी युग आने के कारण हमारे जो समाज में हजारों लोग बेरोजगार हो गये हैं उनकी विधा यहां पर दिखाई है ठीक है तो मैं इसमें आपको कुछ पहले चित्र दिखाना चाहूंगी यह जो चित्र है आप लोग इसको देखिए इसमें जो व्यक्ति है वो आपको कुछ काम करता हुआ नजर आ रहा होगा ठीक है तो यह जो कहानी है यही इसी व्यक्ति की कहानी है जिसका नाम कहानी में बदलू है बदलू जो है एक गाउं में रहने वाला एक मनिहार है ठीक है मनिहार कौन होते हैं जो चूडिया बनाते हैं कहानी को पढ़ने से पहले हम आपकी वसंत भाग में दिये गई कुछ शब्दों के अर्थ हम पढ़ लेते हैं जो कहाने के बीच बीच में आते हैं और जिसकी हमें आगे जुरूरत पढ़ती है कहानी में एक शब्द आया है चाव चाव क्या होता है इच्छा चा या रूची इंटरस्ट जिसको हम बोलते हैं सलाख है क्या होती है सलाई या धातु की एक छड़ होती है पतली सी जिससे जो है पिरोने का काम किया जाता है मुंगरी यहाँ पे गोल मुठियादार लकडी जो ठोकने पिटने के काम में आती है पैत्रिक एक शब्द आया है पैत्रिक शब्द क्या होता है पैत्रिक जो पिता से चली वी आ रही कुछ पुस्तेनी चीज़े होती है जो पुर्वजो से चली आती है जैसे आप लोग भी देखते होंगे आपके घरों में बहुत सारे माता पिता ऐसे होंगे जो उनके दादा जी भी वही काम करते थे फिर माता पिता भी वही काम करते है वही होता है पुस्तेनी या फिर कुछ आप लोगों का पुराना घर जिसको पुछते नहीं बोलते हैं मतलब वो आपके दादा जी के दुआरा बनाया हुआ घर था लेकिन अब पैत्रिक संपत्ती होने के करण अब वो आपके पिता जी के पास है आगे आती है खपत खपत शब्द का अर्थ होता है माल की विक्री अब आती है वस्तू पैसे से ना खरीद कर पैसे से ना खरीद कर वीनिमे का अर्थ यहाँ पर इंपोर्टेंट है यहाँ से आप लोगों का एक प्रेशन भी बनेगा कि वस्तु वीनिमे किसको कहते हैं प्राचिन समय में यहाँ पर एक पदती चलती थी जिसमें जो लोग है वो वस्तु के बदले दूसरी वस्तु ले लेते थे और इसी तरीके से पदती चलती थी वर्तमान में क्या आप सोच सकते हैं कौन सी पदती चलती है क्या वस्तुवीन में अभी भी है आप लोग सोच सकते हैं प्रश्ण का उत्र, अभी वर्तमान में वस्तुवीन में नहीं होता है, अभी आप लोग देखो गें, आप जो भी दुकान पर ज suppression पर जाते हैं, तो पूरा का पूरा समान आपको पैसों में म कमी जो है उसकी कसर निकालेना हम बोलते हैं कि जिसने पूरा साल नहीं पड़ा अभी अंत में एक महीना पड़के हम पूरी कसर निकाल लेंगे तो वही घाटा पूरा कर लेना नाजुत का अर्थ यहां पर क्या होता है कोमल होता है ठीक है आगे शब देखते हैं कुछ पगड जख्म का इलाज करना घाव पर दवा लगा कर पट्टी बानना मच्या मच्या शब्द जो है यह हमारा लोग परचली शब्द है इसको क्या है यह बैठने के प्योग में आने वाली सुतली आदी से बनी छोटी चकोर खाट आप लोगों ने खाट देखी होगी आप लोगों मच्या जिस पर की चोटा सा बच्चा आप लोगों को दिखाई दे रहा है ये इसको हम बोलते हैं मच्या तो यह छोटा रूफ होता है खाट का ही चोटा रूफ होता है और सेम धागों से सुतली से सोलएक में करना आख दर ऊदर न चुरां के बलकि के सामने अपने चहरे के सामने बैठके दूसरे व्यक्ति से बात करना डलिया बास का बना एक छोटा सा पत्र होता है आप लोगोंने मार्किट में भी देखा होगा जिसमें हम कई बार सब्झियां रखते हैं तराजू तायप की चीड उसको डलिया भी बोला जाता है फबना का अर्थ सजना होता है या शोबा देना होता है अच्छा लगना ठीक है तो आएए चलिए शुरू करते हैं आज की कहानी कौन सी है बचो लाख की चूडियम अब सबसे पहले हमें पाट का अर्थ देखना है इसका कहानी का नाम में ही छिपा हुआ है चूडिया मतलब चूडियों की बात हो रही है और कौन सी चूडियों की बात हो रही है लाख की चूडियों की यहां पर बात हो रही है अब यह लाख की चूडिया कौन सी होती है यह एक मैटल टाइप की चीज़े होती है जो बेसिकल ताइब की चीज होती है उसी से चुडिया बनाई जाती है वेस्ट बंगोल में जादा तर प्रसिद होती है पूरे भारत में बहुत प्रसिद हुई थी लाग की चुडिया पुराने समय में इस्तरियों के द्वारा बहुत पहनी जाती थी ठीक है तो यह जो कहानी है लाग की चुडियों पर हैं यह देखे आप जो है यहां पर एक सारे गाउं में बदलू मुझे सबसे अच्छा आदमी लगता था क्योंकि वह मुझे सुन्दर सुन्दर लाग की गोलिया बना कर देता था मुझे अपने मामा के गाउं जाने का सबसे बड़ा चाव यही था कि जब मैं वहां से लोड़ता था तो मेरे पास धेज सारी गोलिया होती रंग बिरंगी गोलिया जो किसी भी बच्चे का मन मौले यहां पर कौन बात कर रहा है यहां पर मैं आपको बता दूँ यहां पर लिखक बात कर रहे हैं यहां पर लिखक कौन है कामतनाथ जी है ठीक है वो अपनी बच्चपन की एक छोटी छोटी बाते हैं जो यहां पर शियर हम से कर रहे हैं इस कहानी के माध्यम से तो यहां पर क कहां पर था लेकिन आप लोगों कि जब ये ग्रिशम का लिन अवकाश होते हैं जैसे आपके समर विकेशन होती हैं विंटर विकेशन होते तो आप लोगों के माइन में पहले से ही कुछ ने कुछ एक प्लैन होगा कि हम मामा के घर जाएंगे हम बुआ के घर जाएंगे इसी परकार से कामतना जो कि इस पार्ट के लिखक हैं उनको भी छुटियों में अपने मामा के यहां घर पे जाने का बहुत ही चाव था बड़ा चाव का अर्थ मैंने पहले ही बताया था क्या होते ही जाएंगे घूमने के लिएंगे भूत ल मामा के गाउं का होने के कार्ण मुझे बदलू को बदलू मामा कहना चाहिए था आप लोगों ने देखा होगा जब भी आप मामा के घर जाते हैं तो लोगों को आप मामा या मामी ही बुलाते हैं ठीक है तो लेखक यहां पर क्या बता रहे हैं कि वैसे तो मुझे रिष्टे क इसाब से उनको क्या बुलाना चीह था मामा बुलाना चीह था लेकिन क्यों कि गाओं के सभी बच्चे उनको बदलु काका कहकर बुलाते थे इसलिए ही मैंने भी मैं भी उनको क्या कहकर बुलाता था बदलु मामा ना कहकर बदलु काका उनको कहकर पुकारता था यहां से एक प्रेशन आप लोगों का बनेगा कि लेखक बदलू को मामा ने कहे कर बदलू काका क्यों कहते थी तो ये प्रेशन का भी अंसर आप लोगों को देखना है आगे बढ़ते हम कहानी में बदलू का मकान कैसा था बदलू का मकान कुछ उंचे पर बना हुआ था मकान के सामने बड में बट्टी बट्टि मतलब क्या होती है जिस में आग जलती रहती यहां पर देख सकते हैं यह यहां पर एक छोटी सी भट्टी नीव लाख पिगलाया जाता है। अगकी में खाल 50,007,000,000,000 को पिगलाते थे फिर इनके जो हाँत में इसको हम मुंगेरी टाइप बोलते हैं जिसमें वो चूड़ियो को आकार देने का काम करते थे ठीक है यहां पर वो चूड़ियों को आकार देने का काम करते थे और यहां पर सामने इस तरीके से इनको टांग देते थे यह पीछे आप बोक्स देखते होंगे यह आकार देने के बाद थोड़ी देर के लिए यहां इन में ऐसे लकडी टाइप चीज़ों में इनको टांग देते थे ताकि चूडियों के शेप जो है वो बहुत अच्छी हो जिसको हम आज की बहाशा में इंगलिश भाशा में अगर कहीं तो स्टूल टाइप की चीज़ों में बैटकर अपना काम करते दें बगल में खुका रहता था अब लोगों ने देखा होगा गाउं में जब भी जाते होंगे तो गाउं के लोग रुका पीते हैं ठीक है तो व चूडिया किस परकार से बना रहे हैं ठीक है तो यह अपना लेखक भी लेखक को भी एक मचीय पर बिठाया हो है जब इनके घर जाते थे दो पैर में तो इनको भी एक मचीय बदलू जो है दे देते थे और इनके पास यह बैठते रहें अब प्रेश्ण यह उठता है कि लेखक को इतनी रूची क्यों थी बदलू के वहाँ जाने पर उनको इतना अच्छा क्यों लगता था आगे हम इस कहानी में देखेंगे ठीक है तो सबसे पहले हमारी यह बात हो गई कि सबसे जादा दोपैर का समय जो है लेखक कहां पर बीता था बदलू के घर पर ही बी हाता था ठीक है आगे बढ़ते हैं अब यहाँ पर थोड़ा सा बदलू के चरीतर के बारे में बताया हुआ है कि बदलू किस परकार मनिहार था जैसे सोने का काम करने वाले को सुनार कहा जाता है लोही के काम करने वाले को लोहार कहा जाता है इसी परकार चूडियों का काम करने वाले व्यक्ति को मनिहार कहा जाता था उस समय पे चूडिया बनाना उसका पैतरिक पेशा था मैंने बताया पैतरिक पेशा क्या होता है जो कि पिता से चली आ रहा एक पेशा होता है यानि वेवसाइज जो पिता कर रहे थे वही पुत्र भी कर रहे थे ठीक है और वास्तों में वह बहुत ही सुंदर चुडिया बनाता था उसके बनाई चूडियों की खपत भी बहुत अधिक ती क्यों खपत थी क्योंकि पूरे गाओं में जो है बदलू ही सबसे ज़्यादा चूडिया बनाता था और लगबग गाओं की ओरते अब उनके गाओं की नहीं बलकि अन्य गाओं की ओरते भी बदलू की बनाई हुई क्योंकि लेकर ये जिस समय की बात कर रहा है उस समय में क्या चलता था वस्तू वीनी में इसका अर्थ क्या हुआ कि लोग उनको अनाज दे देते थे बदलू को अनाज दे देते थे और बदलू उनको क्या दे देता था चूडिया दे दे था वैसे बदलू सभाव से बहुत सीधा अच्छा वेक्ति था लेकिन कभी कभी वो जगड उसको उन्होंने लेखक ने कभी जगडते नहीं देगा लेकिन शादी विवा के अवसर पर बदलू हमेशा जिद पकड़ लेता था अब कोशन यह आता है कि बदलू ऐसी जिद क्यों पकड़ लेता था देखे पूरा स उस समय क्या करता था उस समय वो क्या शादी के अवसर पर वो हमेशा पैसे लेता था ठीक है तो शादी विवा के अवसर पर वर्ष्य जिद पकड़ लेता था जीवन बर चाहे कोई उससे मुफ्त चूडियां ले जाए प्रन्तु विवा के अवसर पर वे सारी कसर निकाल ल पूरा कर लेता था, अब मुझे याग है, यहाँ कौन बात कर रहा है, यहाँ पे लेखक बात कर रहा है, कि मेरे मामा के यहाँ लड़की के विवा पर जरा सी किसी बात पर बदलू क्या हो गए थे, बिगड गए थे, और फिर उनको मनाने में लोहे लग गए, अब यहाँ पे तो इसी परकाशे हम देखेंगे, अगर आपको वायचेंप पर्योग करेंगे तो बदलू को विवा के आउसर पर मनाने के लिए लोहे लग गए, ठीक है, कभी-कभी आप माता-पिता से जब नराज हो जाते होंगे, तो आपकी माता को आपको मनाने के लिए बहुत लोहा लग जाता था कि उसके लिए उसकी घरवाली को सारे वस्तर मिलते ढिएरो अनाज मिलता उसके लिए पगड़ी मिलती और रुपए जो मिलते सो अलग मतलब इस विवाह के अवसरा पर चूडियां बनाता था तो उसको क्या- parach इमिलता था उसमें घरवाली के मतलब उसकी पतने के लिए भी उसको वस्तर मिल जाते थे, अनाज भी मिलता था, उसको सिर्पे पहनने के लिए पगड़ी भी मिल जाती थे, और रुपे भी उनको मिल जाती थे, ठीक है? तो आगे बढ़ते हैं, अब सबसे बड़ी बात, बदलू के बारे में आगे बात बढ जाता था क्योंकि वो पूरे साल में केवल एक ऐसा शादी का ही आता था जिसमें की बदलू अच्छे से पैसे कमाता था अब बात करते हैं कि बदलू को किस बात से चिड़ थी बदलू को सबसे बड़ी चिड़ थी काच की चूडियों से अब आप मुझे बताओ बच्चो आप की चूडियन के बनाना तो उनको कांच की चूडियों से होना सुभाविक है कि आप ब्राबर में ही दूसरे व्यक्ति ने कांच की चूडियों की दुकान खो ली धीरे धीरे क्या होने लग है आपकी जो लाग की चूडिया है वो कम बिकने लगी और कांच की चूडिया क्या होने लगी जादा बिकने लगी तो बच्चो आप मुझे बताओ तो फिर आपको उसमें घुसा आएगा की नहीं आएगा कि हमारी चूडिया नहीं बिकरी हैं यानि बदलु क्या चाहते थे, कि सारी इस्तुरियां लाख की चुडियां पहने, अब यहां पे बात है, कि बदलु को कि इस बात से चुड़ती कि काज की चूडियों से, किसी भी इस्तुरि के हाथों में यदि आझे चूडियां दिख जाती थी, मुझसे तो घंटो बातों किया करता था आप यहां आगे कौन किसे बाते कर रहा है लेखक से बाते हो रही है किया करता था कभी मेरी पढ़ाई के बारे में पूछते कभी मेरे घर के बारे में तो कभी मेरे शहर के बारे में और मैं उनसे कहता कि शहर में सब काथ की चूड़िया पेहनते यानि लेकर क्या बता रहे हैं बदलु को की शहर में तो सब काथ की ही चूड़िया पेहनते वहाँ पर लाग की चूड़िया कोई नहीं पेहनता है तो उस समय पर बदलु उनको क्या जवाब देते थे शहर की बात और है लला वहाँ तो सभी कुछ होता है, वहां तो ओरते अपने मर्द का हाथ पकड़ कर सड़कों पर घूमती है, और उनकी कलाईया नाजुक होती है, क्या कह रहे हैं यहाँ पर उनका एक माइन सेट है, यहाँ पर बदलू का एक माइन सेट दिखाया गया, उनका छवी दिखायी गई है, कि उ आम की फसल में से मुझे दो-चार आम डेली देता था, परन्तो इन सब बातों की अत्रिक लेखकों यह सब तो ठीक है, लेकिन सबसे ज़्यादा अच्छा लेखक को बदलू का कौन सा विवहार लगता था, यहाँ पर यह प्रेशन बनेगा, यह बहुती मैतपुन है, एक प लगता था, वह यह था, कि लगबग रोज ही वह मेरे लिए एक दो गोलिया बना देता था, बच्चों को आपको भी पता, आप लोगों ने कंचे खेले होंगे, ठीक है, कांच की गोलिया खेलते होंगे ना, खेले होंगे आप लोगों ने भी, तो उस समय में लिखक अपनी कि पसंद की चीज मिलती हैं तो इसलिए बच्चों को वहां जाना बहुत पसंद होता है। आप लोगों ने भी देखा होगा कि जब आपको जहां जो चीज आपकी पसंद जाती है। तो वहां आपका बाड बाड जाने का मन करता है। ठीक है तो यहां पर लेखक ने अपने बच्पन के बारे में बताया है कि वो बदलों के पास क्यों जाते दे क्योंकि बदलों को दो गोलियां एक दो गोलियां डेली बना कर वो दे दिता था ठीक है मैं बुदा हर गर्मी की चुटियों मैं अपने मामा के यहां चला जाता और एक आद महीने वहां रहेकर स्कूल खुलने के समय तक वापस आ जाता था प्रन्तु दो तीन बार ही मैं अपने मामा के यहां गया हो गा तब ही मेरे पिता की दूर के शहर में बदली हो गई और एक लंबी अवदी तक में अपने मामा के गाउं नहीं जा सगा यहां पर लेखा क्या कह रहे हैं? कि दिरे दिरे क्या होगा? मैं दो तिन बार ही गाओं में गया था लेकिन मेरे पापा की कहीं ओर ट्रांसफर हो गया जैसे बाप लोगो को यहां कुछ अच्छा लगा होगा जैसे आप लोग भी पढ़ते ही आपके पिता का कहीं ट्रांसफर हो जाता है तो आपको भी जाना पड़ता अपने पिता के साथ में तो वो सब चीजे उनकी छोट गई और वो गाउं तक नहीं जाबाएं लगबग 8-10 वर्षों के बाद जब मैं गया तो वहां इतना बड़ा हो गया था कि लाकी गोलियों में मेरी रूची नहीं रहेगी दी यानि अब लेकर क्या बता रहे हैं कि मैं 8-10 साल के बाद गया 8-10 साल बाद भी उनकी उमर भी बढ़ गई होगी वो बड़े भी हो गए तो अब जो है आप लोगों ने देखोगा बच्पन में आप गुडिया और दूसरे खिलोनों से खेलत होंगे लेकिन जब आप आठवी कक्षा तक आ जाते हैं तो आपके खिलोने भी बदल जाते हैं क्यों आपको क्या है अब आपको जो है घर में गुडिया से बैट कर या लड़कों को घर में तलवार बाजी या इस तरी कि या बंदूग चलाना अच्छा नहीं लगता होगा बलकि आपके खेल जो हैं दूसरे हो गए होंगे आप लोगों को ग्रुप में खेलना अच्छा लगता होगा तो इसी परकार से यहां पर क्या दिखा रहा है लेकि कि उनकी भी रूची अब बदल चुकी थी रूची मतलब यहां पर एक शब्द आया है क्या उनका इंटरस् गोलियों में नहीं रहा गा था तो इसलिए क्या हुआ जब वह बहुत आट-दस साल बात गए तो उनको बहुत समय तक बदलू काका की याद ही नहीं आई लेकर को क्यों नहीं आई क्योंकि वह उनके पास गोलियों के लिए जाते थे और अब गोलियां वो खेलते नहीं थे ठीक है लेकिन एक दिन क्या हुआ लेकर के साथ में उनके मामा की छोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर गई और उनके मामा की लड़की ने हाथ में क्या पहना हुआ था कांच की चूड़ियां पहनी हो दी और वो चूड़ी तूट कर कांच की चूड़ी तूट कर लेकर के हाथ में घुस गई और लेखा को बहुत सारे खून आए ठीक है बरसात में मेरे मामा की चोटी लड़की आंगन में फिसल कर गिर पड़ी और उसके हाथ की कांच की चूड़ी तूटकर उसकी कलाई में घुस गई किसकी कलाई में घुस गई यहां पर उनके मामा की चोटी ल ठीक है और महां से क्या बहने लगा खून बहने लगा उसे मेरे मामा भी घर पे नहीं थे तो उनकी लड़की की मरम पट्टी किसको करने पड़ी बताई जब होता है कोई तो कौन करता अगर किसी को चोट लग जाए मालों कि आप और आपकी मम्मी को यदि चोट लग जाती है और आप हो घर पे तो उनको पट्टी दवा देने का काड़े कोन करेगा आप ही करोगे ना तो इसी परकास से जब उनकी लड़की को चोट लग गई मामा की लड़की को यानि उनकी चूड़ी चुब गई हाथ में तो लेखक ने ही उनकी मरम पट्टी की और तभी ही उनको एक दम से सहसा यहाँ पे शब्द है सहसा इसका अचानक तो उनको बदलू की याद आ गए और उन्होंने सोचा कि आज उनसे मिलकर आता हूँ ठीक है तो शाम में क्या होता है लेखक घूमते घूमते कहां पर जाते हैं बदलू काका के पास जाते हैं ठीक है तो जाते हैं त परन्तु मुझे उन्होंने पहचाना नहीं और देर तक मेरी ओर वो निहारते रहे निहारने का मतलब यहां पे क्या है देखना यानि उनको निहारने करत मतलब की देखना कौन देख रहा था किसको लेखक को कौन देख रहे थे बदलू काका देख रहे थे मैं जरारदन हूं क काका आपके पास से गोलियां बनवा कर ले जाता था मैंने अपना सिय लूटlier जेता तो कुछ देर बाद क्या होता है यहां पर कौन कह रहा है ले खक बता हो भी कि तें Chelsea कर दो कि उसाद धरे को बाद करते हैं फिर देखते हैं ले कि ना तो मचिया जिस पर बैठकर जो बदलू काका है चूडिया बनाते थे ना तो अब वो दिखाई दे रहा था और ना ही कहीं पर भट्टी दिखाई दे रही थे तब लेखक ने क्या पूछा आज कल काम नहीं करते काका मैंने पूछा तब बदलू काका ने जवाब दिया नहीं लला, काम तो कई साल से बंद है, मेरी बनाई हुई चोड़ियां कोई पूछे तब तो, गाउं गाउं में काच क्या परचार हो गया, वया कुछ देर चुप रहा, और फिर बोला, मशीन यूग है न लला, अब यहाँ पे एक शब्द आया है, मशीन यूग, यह आपको स रहा है कि उसका काम कई सालों से बंद हो गया है, क्यों बंद हो गया है, क्योंकि अब कोई भी इस्तरी लाग की चुड़िया नहीं पेहनती, अब किस की चुड़िया पेहनती है, अब काच की चुड़िया किस से बनती है, मशीनों से बनती है, अब आप सोचिए, यहाँ पर किसान से साथ किसान पर गेहूं कृता जान oraz किसान सब्सक्राद यह कृता अपना काम करते थे हातों से उनका काम क्या हो गया अब छिन गया है और किनों ने छिल लिया वो काम मशीनों ने छिल लिया अब लोग मशीनों से काम जादा पसंद करते हैं क्योंकि मशीन एक तो जल्दी काम करती है और एक अच्छा काम करती है तो इसलिए यहां पर बदलू क बड़ा ही दुखदाई उनका बड़ा दुख का समय कर यहां पर वर्नन किया हुआ है उन्होंने जवाब दिया कि मशीनी युग है ना लला आजकल सब का मशीन से होता है खेत भी मशीन से जोते जाते हैं पहले कौन जोता था किसान स्वम जोतता था लेकिन अब कौन जोता है मशीनों से काम होता है और फिर जो सुंदरता काँच की चूडियों में होती है लाख बे कहा संबव है लेकिन अब आगे लेखक कह रहे हैं लेकिन काच बड़ा खतरनाक होता है बड़ी जल्दी तूट जाता है मैंने कहा नाजुक तो फिर होता ही है लिल्ला कहते कहते उसे खासी आगई और वह देर तक खासता रहा है अब आप समझ रहे होंगे यहाँ पर उन्होंने लेकिन ऐसा क्यों कहा कि काच बड़ा खतरनाक होता है क्योंकि अभी अभी उन्होंने देखा था क्योंकि मामा की लड़की की हाथ पर काच की चूड़ी चुप गई थी जिससे उनको काफी दर्द हुआ था ठीक है अब आगे हम देखते हैं उसके बाद जो है मैं चुप रहा मुझे लगा उसके अंदर कोई बहुत बड़ी व्यथा चीपी है व्यथा का अर्थ यहाँ पर क्या है बहुत बड़ा दुख है मैं सोचता रहा कि इस मशीन युग ने कितने हाथ काट दिये बहुती मैतफूण पंक्ति है यह बहुती मैतफूण प्रेश्न यहाँ से बनेगा विद्यार्ति-जियो ध्यान देना है कोशन बनेगा आपका कि मशीन युग ने मनुष्य के हाथ किस परकार काट दिये आप Senhor जादतर व्यक्ति मशीनों से काम करवाते हैं ठीक है अब आगे पूछ रहे हैं लेकक आम की फसल कैसी है काका कुछ देर तक वो इस तरीके से ही बाते लेकक और बदलू करते रहें ठीक है अच्छी है लेला बहुत अच्छी है उसने लेला कर उतर दिया और अंदर अपनी करना होकर माफ करना देला तुम्हें आम खाँ खिलाना में भूल गया दम आप देख रहे होंगे गाउं के वेक्तियों में एक तहजीब होती है कि एक वेक्ति यदि घर पर आता है कोई मेहमान किस परकार से वो उसका आदत सतकार करते हैं तो यह आपका जो है सीसी टी बेस प्रशन यहाँ पर बनेगा सीसी टी बेस प्रशन आपसे कैसे बनेगा कि यदि कोई मेहमान आपके घर पर आ जाता है तो आप उसका उस अतीति का आप सतकार कैसे करेंगे आप लोगों को इस प्रशन को स्वम से करना है सोचना है फिर लिखना है ठीक है यहाँ पर बदलू क कर द्वारा बताया गया कि बदलू किस परकार से कर रहे हैं मैं चुप हो गया मुझे वी दिन याद हो आए जब मेरे लिए मलाई बचा कर रखते थे अब लेखा का आगे पूछ रहे गाय तो अच्छी है ना काका मैंने पूछा गाय कहा है लला दो साल हुए बेच दी कहां से खिलाद अब यहाँ पर धदलू काका की यहाँ पर किसका गरीबी कवरनन किया हुए कैसे बदलू काका का एक व्यापार जो एक काम था क्या काम था उनका लाग की चुडिया बनाना वो काम कैसे चिन गया मशीनी युग के कार यंग क्योंकि सभी ने अब का acred कि पहना पसंद किया मशीनी युग आने के काण मशीनों से बनने के काण उनका काम धीरे धीरे बंद हो गया उनके पास एक गाय थी अपना घर का कार्य चलाने के लिए उन्होंने क्या किया उस गाय को भी बेच दिया तो आप लोग देख सकते हैं कि उनकी किस परकार से बेरोजगारी हो गई और किस प्रकार से उनकी हालत बहुती खसता होगी आप यहाँ पर देख सकते हैं ठीक है तो इस तरीके से उन्होंने फिर अपनी बेटी से इतने में रज्जोस की बेटी अंदर से एक डलिया में धेर से आराम ले आई तो यह बहुत है काका इतने कहां खा पाऊंगा मैंने कहा वा वा वै हस पड़ा शेहरी ठहरे ना मैं तुमारी उमर का था तो इसके चोगुने आम एक बहुत में खा जाता था चोगुने मतलब चार गुना आप समझ जाएंगे और बहुत मतलब एक समय बहुत का मतलब यहाँ पर यह आम परचलित भाशा का शब्द है बहुत इसका लेखक क्या होता है जब उनकी बेटी जो है रज्जो लेखक को आम दे रही होती है तो वो देखते हैं कि उनकी गोरी गोरी कलाईयों पर लाग की चूडियां थी और बहुत ही अच्छी लग रही थी तो लेखक उनकी चूडियों की तरफ देख रहे थे फिर इधर बदलू उन्हें देखा कि लेखक लगातार जो है उनकी बेटी की चूडिया देख रहा तब फिर बदलू उत्तर देता है यह आखरी जोड़ा बनाया था जमिदार साहब की बेटी के विवहा पर दस आने मुझको दे रहे थे पर मैंने जोड़ा नहीं दिया अब आप लोग समझ ही ग ले आओ मैंने आम ले ले यहाँ पर क्या दिखाये गई है बदलू का व्यक्ति तो दिखाया गया है यहाँ पर कि बदलू एक बहुती स्वाबिमानी व्यक्ति था उन्होंने अपनी कला से कभी भी समझोता नहीं किया यानि उनके लिए उनके पास बहुत गरीबी थी उसके बाद भी उन्होंने दस आने में अपनी चूडियों को नहीं बेचा बलकि उन लास्ट जो जोड़ा था वो किस ने पहना उनकी बेटी ने पहना ठीक है मैंने आम ले लिए और खा कर थोड़ी देर परशाथ चला गया मुझे प्रसंता हुई प्रसंता हुई कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं माने यहां एक मैत्तपुन प्रशन फिर से है कि बदलू ने हार कर भी हार नहीं मानी इसका अर्थ क्या होगा इसका अर्थ क्या है कि बदलू ने अंत समय तक भी अपने व्यपार में समझोता नहीं किया बहले ही उसकी स्थित बहुत बुरी हो गई थी उसके बाद भी उन्होंने अपने अभिमान से समझोता नहीं किया उसका व्यक्तितव कांच की चूडियों जैसा ना था कि असानी से तूट जाए यहां पर यह बात क्या है व्यक्तितव मतलब परस्नेल्टी कि जैसे कुछ थोड़े से पैसे देखे और व्यक्ति जो है बदल जाता है आप लोगों ने देखा होगा कि किसी को आप लालत जल्दी देते हो तो बहुत ही व्यक्ति बदल जाते हैं तो बच्चों इस कहानी से आपको क्या शिक्षा मिलती है एक तो पहली बात तो संदेश कि हमारा व्यक्तितव कांच की तरह नही पाए चाहे कितनी भी विपरीत प्रस्थितिया हमारे सामने आई ठीक है तो मुझे लगता है आप लोगों को कहानी बहुत ही अच्छी लगी होगी और कल हम इसे समझनित प्रशन करेंगे ठीक है और मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में जल्दी से ही हम इसी तरीके से अपना स ले बस आगे बढ़ाएंगे धन्यवाद विद्यार थी हूँ